हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का चैनल 4exam power में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th Class Sociology का यानी समाजशास्त्र का टॉप 20 प्रश्न। ठीक है, तो ये सभी प्रश्न को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में यहाँ से कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो सभी प्रश्न को आप अच्छे से रट लीजिएगा। ओके, और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आपको इसी तरह से ऑल सब्जेक्ट का मैं वीडियो प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके और ऑल पे सिलेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। ठीक है, और आपको इन सभी क्वेश्चन का फ्री में आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, तो आप वहां से आसानी से फ्री में पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, निम्न में से किसने सोशलॉजी शब्दावली का सृजन किया? तो पहला का सही आंसर है option number B Auguste Comte ने। ठीक है, अब चलिए देखते हैं next question. Question number second है, समाजशास्त्र को सामाजिक, स्थैतिक एवं सामाजिक गतिक में किसने विभाजित किया? ओके, तो दूसरा का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी दुर्खीम ने। ठीक है, अब चलिए देखते हैं next question. Question number three है, मनुस्मृति के रचनाकार कौन है? तो थ्री का जो राइट आंसर है वो है option number D. Option number D क्या है? तो मनु। ठीक है, अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर फोर है, समाजशास्त्र का जन्म किस वर्ष हुआ? तो समाजशास्त्र का जो जन्म हुआ था फ्रेंड्स वो किस वर्ष हुआ था? तो ऑप्शन नंबर ये है 1838, ऑप्शन नंबर बी है 1836, ऑप्शन नंबर सी है 1898 और ऑप्शन नंबर डी है 1810। तो चार का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये 1838 में। ठीक है, समाजशास्त्र का जो जन्म हुआ था फ्रेंड्स वो हुआ था 1838 में। ओके, अब चलिए देखते हैं next question. Question number five है, आ, समाज आ, का निर्माण निम्न में से किससे होता है? ठीक है, पाँच का आ, पाँच नंबर क्वेश्चन है, समाज का निर्माण निम्न में से किससे होता है? तो ऑप्शन ए है व्यक्तियों से, ऑप्शन बी है संस्थाओं से, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक संबंधों से और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी। तो पाँच का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सामाजिक संबंधों से। ठीक है, पाँच का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। अब चलिए देखते हैं six number question. Question number six है, कास्ट in India नामक पुस्तक किसने लिखी? तो सिक्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर सेवन है, झूम खेती किस समुदाय में प्रचलित है? तो ऑप्शन ए है आदिवासी समुदाय में, ऑप्शन बी है सिख समुदाय में, ऑप्शन नंबर सी है ईसाई समुदाय में और ऑप्शन नंबर डी है मुस्लिम समुदाय में। तो झूम खेती किस समुदाय में प्रचलित है फ्रेंड्स? तो सेवन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए आदिवासी समुदाय में। ठीक है, अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर एट है, धर्म की उत्पत्ति के मानववाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो एट का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी टायलर। ठीक है, एट का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। अब चलिए देखते हैं next question, question number nine है, हिंदू विवाह का कौन सा प्रकार परस्पर प्रेम पर आधारित है? तो नाइन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए गंधर्व। ठीक है, अब चलिए देखते हैं next question, question number ten है, सोरोरेट क्या है? तो टेन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए साली विवाह। ठीक है, सोरोरेट क्या है फ्रेंड्स? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ओके, अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, आदिम समाज में जादू के कौन से प्रकार को सामाजिक स्वीकृति प्राप्त है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं चार ऑप्शन। तो ग्यारह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सफ़ेद जादू। ठीक है, ग्यारह का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी सफ़ेद जादू। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन एक अनुसूचित जाति नहीं है? तो जो अनुसूचित जाति नहीं है फ्रेंड्स वो कौन है निम्नलिखित में से? तो बारह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी धनुक। ठीक है, बारह का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी धनुक जाति। अब चलिए देखते हैं आगे का प्रश्न, क्वेश्चन नंबर तेरह है, युवा संगठन किस समाज में पाया जाता है? तो ऑप्शन ए है ग्रामीण समाज में, ऑप्शन नंबर बी है नगरीय समाज में, ऑप्शन नंबर सी है आदिम समाज में और ऑप्शन नंबर डी है औद्योगिक समाज में। तो तेरह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी आदिम समाज में। ठीक है, युवा संगठन किस समाज में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी आदिम समाज में। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौदह है, बिटलाहा परंपरा किस समाज में पाई जाती है? बिटलाहा परंपरा किस समाज में पाई जाती है फ्रेंड्स? तो चौदह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये आदिम समाज में। ठीक है, ये जो समाज है ये पाई जाती है आदिम समाज में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस वर्ष घरेलू हिंसा कानून पास हुआ? तो किस वर्ष घरेलू हिंसा कानून पास हुआ था? तो पंद्रह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये 2005 में। ठीक है, जो घरेलू हिंसा पास हुआ था फ्रेंड्स, ये कानून पास हुआ था 2005 में। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारत के किस राज्य में एड्स के पहले रोगी की सूचना मिली? तो ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन नंबर बी है तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर सी है केरल और ऑप्शन नंबर डी है हरियाणा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु में। ठीक है, सोलह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु में। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सर्वप्रथम किस वर्ष भ्रष्टाचार निरोधक कानून पास हुआ था? तो सत्रह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये उन्नीस सौ सैंतालीस में। ठीक है, सेवनटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। ओके, अब चलिए देखते हैं आगे का प्रश्न। क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारत में निम्न में से कौन कारक राष्ट्रीय एकता में बाधक है? तो एटीन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, एटीन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ओके, अब चलिए देखते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, बिहार में बेरोजगारी भत्ता के रूप में बेरोजगारी को कितने राशि दी जाती हैं? ऑप्शन ए है एक हज़ार, ऑप्शन बी है पाँच हज़ार, ऑप्शन नंबर सी है तीन हज़ार और ऑप्शन नंबर डी है चार हज़ार। तो उन्नीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये एक हज़ार। ठीक है, बिहार में बेरोजगारी भत्ता के रूप में बेरोजगारों को कितने राशि दी जाती हैं? तो एक हज़ार दी जाती हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार निम्न में से किस दशा से संबंधित है? तो बीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये नैतिक पतन से। ठीक है, बीस का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ये नैतिक पतन से। ओके, तो आज के लिए इतना है फ्रेंड्स। हम लोग इस वीडियो में देखें टॉप बीस प्रश्न। ठीक है, टॉप बीस प्रश्न देखें हम लोग अभी। तो सभी प्रश्न को आप अच्छे से रट लीजिएगा, क्योंकि आपके फाइनल बोर्ड एग्ज़ाम के लिए सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो भी भी आई है। तो सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, यहाँ से आपके एग्ज़ाम में कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो सभी को आप अच्छे से रट लीजिएगा। ओके, और आपका कितना सही हुआ है, आप पहले से आ, कितना क्वेश्चन का आंसर जानते थे वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और कोई आपका पर्सनल क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में वो भी बताएं, ठीक है। तो मैं इसी तरह से प्रतिदिन वीडियो लाता रहूँगा, तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें, ठीक है, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और हर एक वीडियो जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।